दोस्तों आप देख रहे हैं मेरे आतने Blue Star Air Conditioner का ये remote control और आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको इस remote की function के बारे में बताऊँगा जिसमें आपको ये बताऊँगा कि कून से बटन से कून सा operation run होता है और उसका importance क्या होता है तो इस वीडियो को आप बिना skip करके अन तक जरूर देखेगा जिससे कि आपका knowledge बढ़ेगा और आप Blue Star के AC कोई remote control को बहुत ही आसाने से use कर पाएंगे दोस्तों ये है हमारे Blue Star Air Conditioner के remote control का look कुछ इस तरीके से दिखता है और यहां आप में top में जो हमारे key दी हुई है वहाँ से लेकर हम end तक जितनी भी key दी हुई है उनके हर एक operation के बारे में आपको बताएंगे middle में दोस्तों आपको ये जो green color की की दी हुई है वो power on off की की है इस से ही आपको air conditioner on करना है और जब भी आपको off करना है तो AC को प्रेस करना होता है AC आपका off हो जाता है power on off की के बाद में दोस्तों just pass में यहाँ पर mode की की दी हुई है और इस key को प्रेस करके आप AC को अलग-अलग mode पर in कर सकता है normally आपको यहाँ पर 3 mode मिलता है cool mode जिस पे आप AC को run करता है और cool mode का sign way भी आपको दिख रहा है cool mode पर दोस्तों AC से cooling आपको मिलती है इसके just next mode है यहाँ पर dry mode dry mode को दोस्तों आपको monsoon season में यूज़ करना होता है और dry mode दोस्तों basically जो है वो humidity level को कम करने के लिए उपयोग में किया जाता है बरसात के मुसम में दोस्तों normally क्या होता है कि moisture का फिदा बढ़ जाता है आपकी room में चिप-चिपा माहूल हो जाता है तो AC में दोस्तों dryness करने के लिए यहने की moisture level को कम करने के लिए आपको dry mode पर air conditioner को run करना होता है उसके just बाद अगला mode है fan mode और fan mode पर दोस्तों AC जो है वो केवल अपने blower से normally fan को ही run करता है और आपको normal air provide करता है इस समय दोस्तों cooling नहीं होती है तो दोस्तों अगर जब कभी भी आप मान के चलेंगे AC के अगर आपने servicing कर रही है तो उस समय के लिए आपको technician यह सला देता है कि आप fan mode पर AC को चला है जिससे की क्या है कि normally आपकी cooling calls वगरा जो है वो आसनी से clean हो जाए तो fan mode का अलग-अलग time पर use है जिसी आपकी requirement हो उससाब से आप fan mode को use कर सकते है next key है यहाँ पर fan key की को आप set कर सकते है उसकी अलग-अलग speed होती है 1,2,3 जिस वे आपको जो भी speed रखना है उस पर आप set कर सकते है नॉर्मली जो है वो auto यहाँ पर speed होती है तो auto पर अगर आप set करेंगे तो fan अपने इसाब से speed को adjust करेगा जिसी आपको fan key speed चाहिए जितना आपको airflow चाहिए उसके साब से आप set कर सकते है just नीचे यहाँ पर के लिए दोस्तों 5-in-1 convertible cooling mode की जिसी दोस्तों आप इसकी को प्रेस करेंगे तो AC 100% capacity, 80% capacity, 60% capacity और 40% capacity में work करेगा तो यहाँ पर अलग-अलग mode पर आप AC को run कर सकते है suppose अगर आप कम cooling की requirement है तो आप 40% पर चलाए उससे ज़ादा cooling की requirement है तो आप 80% पर चलाए, 60% पर चलाए यह फिर 100% capacity पर चलाए आपकी जैसे requirement है उससे साब से आप AC से cooling ले सकते है जस्ट इसके पास में 5-in-1 turbo की की दिवी है यह भी convertible cooling mode की ही एक process है इस पर जब कभी आप AC को चलाएंगे तो AC turbo mode पर काम करेगा यानि कि fan के speed को increase कर लेगा और AC का temperature भी default 16 degrees हैट हो जाएगा और AC में आपको AC से fast cooling मिलना शुरू हो जाएगी इस mode को कभ आपको यूज करना है सबस्थ अगर आपके आप पार्टी है और काफी सारे guest आपके घर में आये हुआ है या फिर आप बहार गर्मी से आये हैं और आपको बहुत ज़्यादा cooling की requirement है तब आपको turbo cool mode पर AC को run करना है और AC से इस condition में आपको बहुत फास्ट cooling मिलेगी लेकिन ध्यान देखिएगा कि दोस्तों आपको unnecessary इस mode को use नहीं करना है क्योंकि अगर आप सब उस unnecessary करता है दोस्तों आपका vision का मिल भी जादा ही आएगा तो इस mode का ध्यान ज़रूर रखें जब requirement हो तब ही आप जो है वो turbo key को use करें यहाँ पर और green color की की दी होई है plus और minus की simple सी बात है दोस्तों इन की से आप AC के temperature को increase कर सकता है या minus की की से आप decrease कर सकता है आपको जो भी temperature की setting चाहिए उससाब से आप यहाँ से adjust कर सकता है next key है timer on off और clock की सबसे पहले हम clock के बारे में बात करेंगे normally आपके AC के remote control में जो भी time set हुआ हुआ है अगर आपको उसे change करना है तो आपको clock बटन पर just simple press करना है या आपर जो time blink होना शुरू जाएगा उसके बाद plus minus की की से आप जो है वो timing set कर सकता है फिलाल अभी 12 से 30 अब बात करते हैं अब बात करते हैं timer on off के बारे में दोस्तों timer on off का simple सा मतलब यह होता है कि आप AC को किस समय on करना चाहता है और किस समय off करना चाहता है याने कि आप अपनी एक pre-decide timing set कर सकता है उसको set करने के लिए जस्त आपको timer on पर click करना है उसके बाद plus minus की बटन से आप जो है वो timing set कर सकता है और उसको set करने के लिए आपको अपस से timer on पर click करना होता है same आप timer off के जो भी timing है प्लस मैनस की की से आपको टाइमिंग सेट करना है और फिर टाइमर on off वाले बटन को दुबारा प्रेस करना है जिससे कि आपकी टाइमर on और off दूनों की ही सेटिंग आसानी से हो जाती है और cancel करने के लिए भी आपको save इसी बटन को प्रेस करना होता है नेक्स्ट की है दोस्तों energy save की keep और इस बटन का उपियोग कर दोस्तों आप AC से decent cooling ले सकता है और अच्छी आपसे power saving भी कर सकता है जिससे आप इस बटन को प्रेस करेंगे यहाँ पर E का symbol बनावो आ जाएगा इसका मतलब यह है कि AC आपका energy save mode पर फिलाल run हो रहा है इस mode में दोस्तों क्या है कि normally आप अच्छी आपसे power saving कर सकता है और इस mode को आपको night के time जरूर use करना चाहिए क्योंकि दोस्तों night में temperature इतना ज़्यादा होता नहीं है वेसे ही दोस्तों अच्छी थंड़क होती है यह AC आपको four way swing के feature के साथ मिलता है यह बटन जो दिया हुआ है यहाँ पर AC जिसे आप प्रेस करेंगे तो AC का जो blower है वो up and down आपको air through करना शुरू कर देगा उसकी moment शुरू जाएगी दिखे अभी आप वीडियो की screen पर देग भी सकते है कि जो हमारा AC का indoor unit है उसका जो blower है वो up and down moment उसने करना शुरू कर दिया है अगर आप एक जगह पर जागर उससे freeze करना चाहते है तो दोबारा अगर आप इससे freeze करेंगे तो एक जगह पर ही जाकर freeze हो जाएगा यानि कि अगर आप चाहते हैं कि एक direction में ही आपको air मिले तो आप इस button के तुरू जो है वो lower को set कर सकता है और वेसे ही दोस्तों दोबारा अगर आप उससे freeze करेंगे तो AC का जो blower है वो up and down moment शुरू कर देगा यानि कि आपको up and down air delivery प्रोवेड करेगा next अगर आप चाहते हैं कि दोस्तों जो अंदर के lock वगरा दिये हुआ है वो भी left and right rotate होना शुरू हो जाए जिससे कि आपको चारो दिशाओ में air delivery मिले तो आपको केवल इस button को प्रेस करना है उसके बाद आप देख सकते हैं कि वीडियो के screen पर की दोस्तों जो AC का अंदर का blower है उसने भी movement शुरू कर दी है तो वो भी अब आपको जो है वो left and right air delivery देना शुरू उसने कर दिया है जैने कि आप इस AC से चार अलग-अलग direction में air ले सकते हैं और ये feature दोस्तों आपको काफी help करता है आपकी room को fast cool करने के लिए जब भी आपको इसकी requirement हो तो बिल्कुल आप इसे use कर सकता है next किये दोस्तों light की light का simple सा मतलब ही है कि जो भी display आपको AC के indoor view पर show होता है अगर आप उसे on रखना चाहते हैं तो light के button को आपको on करना होगा अगर असे off करना चाहते है तो same आपको light के button को ही press करना होता है आप इस बटन से कर सकते हैं अब अगली कीकी बात करता है वो है sleep कीकी दोस्तों sleep जो होता है वो normally हम night के time के use करता है जब भी हम सोने जाता है तब आप sleep profile को active कर सकता है active करने के लिए आपको इस button पर click करना है यहाँ पर देखें moon का symbol बना हुआ जाएगा यहाँ कि चंद्रमा का symbol बना हुआ आजाता है यहाँ कि आपका sleep profile इसी जो है वो active कर चुका है जब भी दोस्तों sleep profile में आप AC को on करता है जो भी temperature आपने set किया है सब उस जिसे कि अभी है आप भी हमारी screen पर आपको दिख रहा है उसके हर दू घंटे के बाद एक एक डीगरी और बढ़ाता जाएगा यानि कि ऐसा AC को करनी की ज़रुत क्यों है और इसकी requirement क्या है उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ नॉर्मली रात में दोस्तों automatically temperature drop होता जाता है यानि कि रात में दीरे दीरे जो atmosphere हो ठंडा होता जाता है तो AC में हमारी body को उतनी ज़्यादा cooling की requirement होती नहीं है तो sleep profile में अगर आप set करता है तो AC भी अपने temperature को regular intervals में बढ़ाएगा इससे दोस्तों यह होगा कि आपको एक comfortable need आएगी यहने कि आप बिल्पल disturb नहीं होंगे आपको कमबल लेने के जरूत नहीं पड़ेगी decent cooling आपको air conditioner से मिलेगी और इस condition में आपका AC power consumption भी काफी कम करेगा क्योंकि अगर maximum temperature पर काम करेगा तो सिंदी सिवाय तो उसकी compressor को कम मेनत करना बढ़ेगी यहाँ पर आपके अच्छी खासे power 7 भी होगी इसलिए आप रात को सोते समय slip profile के feature को जरूर इस्तमाख करें तो दोस्तों यह रहे detail information blue star के इस remote control के बारे में जहाँ हमने दोस्तों one by one आपको सारे function के बारे में detail में बताया है उमदे दोस्तों आपको मारा ये वीडियो जरूर अच्छा लगाओगा अगर आपको मारा ये वीडियो जरा सा भी पसंद आया हूँ तो प्लीज इस वीडियो को अपना प्याद देना मत भुलेगा और ज़्याद स्यादा इस वीडियो को अपना family friends number के साथ जरूर शेर कीजिएगा और अगर आपके कोई सवाल है तो प्लीज कमेंड कीजिए वैं आपके सवालों को रिप्लाई आपको जरूर करूँगा दोस्तों आज की वीडियो में बलता है बहुत जलन देक न्यू वीडियो में तब तक की निया जय हिन वंदेक मातरावन